अक्षरा सिंग ने बिग बॉस के घर में लहंगा पहन कर बिलकुल ही देजी अंदाज में इंट्रीगी थी लेकिन पहले ही दिन अक्षरा ने अपना बोल्ड लुक सबको दिखा कर शॉक कर दिया है यलो कलर की टीशिट और डेनिम शॉर्पस में अक्षरा काफी अच्छी लग रही थी अक्षरा के लुक की बात करें तो बिग बॉस में घर की सभी लड़कियों को आधा ही सामान भेजा है जिस वज़ा से घर की सभी लड़कियों के पास मेकप ना के वराबर है हमेशा सजी धजी रहने वाली अक्षिरा सिंग बिना मेकब के भी काफी प्यारी लग रही थी पहले दिन के शुरुआत होती है काम बाटने के साथ क्योंकि फिलहाल घर का कोई क्याक्टर नहीं है तो कौन क्या काम करेगा इस बात पर सभी घरवाले चर्चा कर रहे थे बातो बातो में अक्षिरा की निशान जो कि कोरियोग्राफर है उनके साथ बहस हो गई अक्षरा ने कहा कि अगर सब लोग एक साथ राइडेंगे तो कभी किसी निस्ट कर्ष पर नहीं पहुँच पाएंगे जिससे निशान सहमत नहीं थे और दोनों की थोड़ी बहस हो गई लेकिन इस बहस से घरवालों को ये एहसास हो गया कि अक्षिरा एक स्ट्रॉंग कंटेस्टिंट है पंजाबी सिंगर मिलन गावा ने निशान और जिशान से इस लड़ाई का जिक्र करते हुए कहा कि अक्षिरा उन्हें स्ट्रॉंग लग रही है उन्हें लगता है कि अक्षिरा हर टास्क में अच्छा करेंगी घर की बाकी लड़कियों के मुकाबले अक्षिरा जादा मजबूत नज़रा रही है और उनकी भोजपूरी फैन फॉलोविंग काफी जादा है जिसका अक्षिरा को काफी जादा फाइदा होने वाला है रहना चाहिए था अक्षिरा ने एक गाना गाया जो काफी सुरीया था और को का फिजादा पसंद सबख 오빠 तो भूजपूरी बढ़र भी कुछ बात कर पसंद कर दो COM कि इन ही गानों से अक्षरा का घर चलता है अक्षरा को रोता हुआ देखकर घर के कई लोग उन्हें मनाते हुए नज़र आए अक्षरा ने अपनी एंट्री पर भी कहा था कि वो इस शो के जर्ये भोजपुरी को बुरा समझने वालोई लोगों को बताएंगी कि भोजपुरी शुरू हो चुका है वूट सलेक्ट पर ये शोव 24 घंटे लाइफ आप देख सकते हैं इसके साथ ही आप अगर चाहें तो एक घंटे का एपिसोड हर रोज शाम साथ बचे देख सकते हैं और ये शोव वीकेंड्स पर यानि कि शनिवार और रविवार रात आठ बची कोट बहार तक